तो दोस्तों, जैसे कि हमने कल के एपिसोड में देखा किस प्रकार इंद्रप्रस्थ नगर की स्थापना हुई, और आज देखते हैं Mahabharat episode 37। पांडवों ने अपनी पत्नी द्रौपदी के साथ मिलकर इंद्रप्रस्थ पे शासन किया, लेकिन पांच पुरुष और केवल एक महिला। वो सभी शक्तिशाली, दिव्य और सुंदर थे। कृष्ण चिंतित हो गए। वो युधिष्ठिर के पास गए और उन्हें ये कहानी सुनाई। एक बार की बात है, एक नगर में दो भाई रहते थे। उन्होंने वही किया जो उस समय के महत्वाकांक्षी लोग करते।
थे।
पहाड़ों पर गए, औषधि का सेवन किया और वरदान पाने के लिए भगवान प्रभावित करने की कोशिश की।
को
जब भगवान ब्रह्मा उनकी तपस्या से प्रसन्न हुए तो वो प्रकट हुए।
और पूछा।
वो क्या चाहते हैं? अमरता, उन्होंने उत्तर दिया, पर ब्रह्मदेव ने इनकार किया। कुछ और मांगने के लिए कहा। उन्होंने जवाब दिया कि हम केवल एक दूसरे को मारने से ही मर सकते हैं। तथास्तु के ब्रह्मदेव ने उन्हें वरदान दिया और उन दोनों भाइयों ने तीनों लोकों में पीड़ा देकर और एक हत्या की होड़ में जाने का मजा लेने फैसला लिया। चिंतित देवताओं ने ब्रह्मदेव से संपर्क किया। उन्होंने माफी मांगी और दिव्य वस्तुकार विश्वकर्मा के पास गए। उन्होंने तिलोत्तमा को बनाया, जो अस्तित्व में सबसे खूबसूरत अप्सरा थी, और उसे उन दोनों भाइयों के पास भेजा। दो शक्तिशाली भाई और केवल एक लड़की। उन्होंने एक दूसरे से लड़ाई की और एक दूसरे को मार डाला। इस प्रकार कृष्ण ने युधिष्ठिर को समझाया कि एक व्यवस्था होनी चाहिए, अन्यथा ये भाइयों को नष्ट कर देगा। पर क्या जानते हैं अगले एपिसोड में। तो दोस्तों, कथा अच्छी लगी हो तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करके Mahabharat की डेली सीरियलाइज स्टोरी देखने और समझने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। तो मिलते हैं अगली वीडियो में नई कथा के साथ। तब तक मेरे साथ कहिए।
राधे।